होती है ऐसी कई चीज़ें जिनकी चाह रखने से हासिल करने तक का सफ़र बहुत लंबा होता है। जैसे कि लग्जरी कार हो, वर्ल्ड टूर हो, या ड्रीम सेकंड होम हो, या फिर वर्ल्ड फेमस बनने की सोच। पर पता है क्या, यही सोच लाइफ चेंजर होती है। सिद्धार्थ शाह ने एक सोच रखी थी 1999 में कॉइन्स और करेंसी की गैलरी बनाने की, जो उन्होंने अकम्प्लिश की S N S coin and investment gallery बना के। तो अगर आपकी सोच है, शौक है कॉइन्स एंड करेंसी के कलेक्शन को आगे बढ़ाने की, उसे खरीदने की, बेचने की या पूंजी बढ़ाने की, तो मुंबई के कांदिवली वेस्ट रघुलीला मॉल में एकमात्र एक्सक्लूसिव स्टोर में विजिट तो बनता ही है। है शौक तो पूरा कर, सोच बदलेगा तो वर्ल्ड बदलेगा। और ज़्यादा जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पे लॉगिन कीजिए W W W dot S N S coins dot in.
So friends, Rajni आज बात करेंगे हम कुछ इस प्रकार के सिक्कों के बारे में, जैसे कि रजनी बता रही थी नोट व सिक्कों का यदि बॉम्बे कॉइन एग्जीबिशन में आप यदि संपर्क करना चाहते हैं तो जैसे कि आपको बता दें कि ऐसे नोटों का कलेक्शन सबसे सर्वाधिक कहां पर किया जाता है, कौन सा एग्जीबिशन भारत में ऐसा सबसे बड़ा मार्केट है जो नोट व सिक्कों का सबसे अधिक वहां पर चलन रखता है और नोट सिक्कों का कलेक्शन करने में वहां पर बहुत अच्छी एक पहल चलती है। जैसे कि बता दें एक रुपये, दो रुपये, पांच रुपये और दस रुपये और बीस रुपये के सिक्कों के बारे में खास करके आज विस्तार से जानेंगे कि इन सिक्कों में ऐसे कौन सी प्रदर्शनियां हैं जो सबसे अधिक कीमती होती है। ऐसे में बता दिया जाए कि आपको पुराने सिक्के व नोटों का कलेक्शन तो सर्वाधिक रहता है, जैसे कि मुगलकालीन हो चाहे उनके पहले, जैसे कि उनके बाद अंग्रेजी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा जारी किए गए कि नोटों का संचालन किया। ऐसे में बता दें कि आपको कितना भी पैसे व सिक्के जमा करने का शौक होगा, जैसे कि आपके गुल्लक में रखे होंगे या आपकी तिजोरी में रखे होंगे, ऐसे पुराने सिक्के व नोट आपके पास पड़े हैं तो जिन्हें आप बेच कर अब लाखों रुपए कैसे कमा सकते हैं, इसके बारे में आज हम विस्तार से जानते हैं। साथियों, 2011 के बाद भारत में कई ऐसी मुद्रा प्रदर्शनियां लगने जा रही है जिनके माध्यम से इनमें पहले सिर्फ आपको एक बॉम्बे के अंदर और दूसरा उसके बाद दिल्ली के अंदर दो कॉइन एग्जीबिशन देखने को मिलते थे और पैसे लोग वहां पर अपने पास पुराने सिक्के व कोई ऐसे नोट होते थे, लोग वहां पर जमा करने के लिए जाते थे और वहां पर से कुछ अच्छे काफी अच्छे पैसे वहां पर उठा कर ले आते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है साथियों, आपको बता दें कि यहाँ पर बहुत अच्छी कीमत के साथ यहाँ पर नोट सिक्कों का कलेक्शन हो रहा है। जिसके आपको बता दें कि ऐसे सिक्कों दस रुपए के आपका सिक्का है तो पांच लाख चौपन हजार रुपए उनके बदले में मिलते हैं। ऐसे में साथियों कई सिक्कों का यहाँ पर कलेक्शन किया जा रहा है और साथ में नोट सिक्कों के अलग अलग भारत में अभी तो करीबन आपको बता दें कि पच्चीस तीस जगह मुद्रा प्रदर्शनियां जो ओपन होने जा रही हैं।
ऐसे में बता दें पहले ही हांगकांग, लंदन वगैरह में काफ़ी बड़ा मार्केट है, वहाँ पर नोट सिक्कों का कलेक्शन, वहाँ भारतीय रुपये भी वहाँ पर सेल कर सकते हैं और लोग वहाँ पर काफ़ी लोग जाते हैं अपने नोट सिक्के सेल करने के लिए। इसके माध्यम से आपको बता दें कि ऐसे सिक्के आपके पास हैं तो क्या आप इन्हें बेचकर लाखों रुपए कैसे कमा सकते हैं, इसके बारे में विस्तार से जानने के लिए आप मेरे वीडियो पर आए हैं तो आई होप इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखें। तो बता दिया जाए कि आपके पास अगर कुछ नोट सिक्के हैं तो कुछ आरबीआई के नियमों का आपको पता होना चाहिए कि आरबीआई इसको जारी करते के समय आपको कौन सा ऐसा टैक्स प्रदान करती है जिनके माध्यम से आप नासिक में यदि आप टैक्स वाला यदि कोई नोट जारी करती हैं तो उसमें ऐसा कौन सा टैक्स होता है जिनके माध्यम से आप उन नोट को सबसे अधिक कीमत में बेच सकती हैं, जैसे कि पाँच सौ रुपये का हो या चाहे दो हज़ार का नोट हो, या पुराने वाले हजार रुपए का नोट हो चाहे पाँच सौ रुपए के पुराने वाले नोट हो जो दो हज़ार सोलह में बैन किए गए थे। उसके बाद कुछ छोटी मुद्रा होगी, जैसे कि रुपये एक रुपये का नोट हो गया चाहे एक रुपये का सिक्का हो गया, वो जारी करते समय आरबीआई यह नियमों का कई अलग अलग प्रकार के ध्यान रखती है, लेकिन उसमें कुछ ऐसे टिक्स दिए जाते हैं जैसे कि स्टार मार्क हो गया, जैसे सी मार्क हो गया, और कुछ ऐसे नंबर है जो यूनिक देती है, जैसे कि आपको यूनिक नंबर वाला सात सौ छियासी वाला नोट हो गया, एक हजार आठ वाला नोट हो गया, ऐसा कुछ यूनिक नंबर वाले नोट देती हैं जो सर्वाधिक यहाँ पर एग्जीबिशनों में उन्हें सेल किया जाता है। ऐसे में बता दें कि आप यदि बॉम्बे टैक्स जैसे कि नासिक टैक्स की बात करते हैं, साथ में आपको बता दें कि ऐसे नौसौर ये भारत का एक सबसे बड़ा टैक्स मार्केट है जहां पर यहाँ पर आरबीआई अपना नोट सिक्का जारी करती है, जैसे कि छोटे नोटों का वहां पर संचालन किया जाता है, ये खास करके आपको पश्चिमी बंगाल में मिलेगी। तो साथियों ऐसे में यदि पश्चिमी बंगाल की इस टैक्स पर जारी किया गया इस नोटों की बात करेंगे, साथ में दो हज़ार के नोट है, इसमें कुछ यूनिक नंबर पाए जाते हैं तो आप इनको तत्काल बेच सकते हैं। और यदि ऐसे बेचने में आपके कोई हिचकिचाने जरूरत नहीं पड़ेगी और आप अपने नोट व सिक्के बेच कर यहाँ पर लाखों रुपया अवश्य कमा सकते हैं। इसके बारे में साथ के आपको यह भी बता दें कौन से नोट की कौन से एग्जीबिशन में आज सेलिंग हो रही है, और साथ में यह भी बता दें कि पुराने नोट्स व सिक्के बेचने के लिए फ्रॉड लोगों की खास करके आपको ध्यान रखना होगा कि फ्रॉड लोग के जासे में आप ना आए। किसी को रजिस्ट्रेशन फीस या शुल्क देने की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी को नोट सिक्के बेचने के लिए कोई ज़रूरत नहीं लगती है। तो ऐसे में साथियों आप डॉक्यूमेंट और किसी को पैसे न दें और फ्रॉड लोगों से खास करके सावधान रहें। इसके साथ साथ यह भी बता दें हैं कि आप बॉम्बे या अहमदाबाद कॉइन एग्जीबिशन की बात करेंगे तो अहमदाबाद में आज बहुत बड़ा एक कॉइन एग्जीबिशन लगने जा रहा है, जिनमें कि वहाँ पर कई हजारों बायर वहाँ पर भाग लेंगे। आप मतलब अदर टाइम में यदि जाती हैं, जैसे कि आज आप जाओगे तो वहाँ पर बायरों का जमावड़ा आपको मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर भारत के कई अलग अलग शहरों से आए हुए बायर वहाँ पर मौजूद होंगे और वहाँ पर कई अच्छे खासे पैसे जो लोग बेचते हैं वो खरीदते हैं और वहाँ पर अलग अलग मुद्रा प्रदर्शनियों की कीमत आपको देखने को मिलती है।
जैसे कि अहमदाबाद रेगुलर चल रहा है एग्जीबिशन में आप यदि जाओगे तो वहाँ पर आपको बाहर से आया हुआ कोई बायर नहीं मिलेगा। वहाँ पर जो मौजूद बायर हैं वो उन नोट व सिक्कों को ज़्यादा बढ़ चढ़ कर कीमत में नहीं खरीदेंगे, वो बहुत कम कीमत में नोट सिक्के खरीदते हैं। लेकिन फिर भी आपको बता दें कि रशीद अली नाम से एक बायर हैं जो वो पश्चिमी बंगाल से हैं, राजेश मिश्रा हैं, सरोज शर्मा हैं और इसके अलावा आपको खतीन कुमार और इसके अलावा आपको कई ऐसे बायर मिल जाएंगे। वहाँ पर नीतू पटेल हैं और सोनू शर्मा हैं, जैसे कि राजविंद्र सिंह हैं। तो ऐसे नोट सिक्कों का कलेक्शन करना आप चाहते हैं तो आप इस वीडियो पर आपको ध्यान से देखना होगा। भारतीय मुद्रा प्रदर्शनी कॉइन बाजार दिल्ली की बात करें तो यहाँ नब्बे लाख का एक टैक्स रखा गया, जिसमें पाँच रुपये का नोट सम्मिलित था, दो रुपये और एक रुपये का ऐसे खेल वाला नोट सम्मिलित था। ऐसे में इसकी कीमत बहुत अच्छी लगाई गई। ये नोट सिक्के कई मतलब अच्छी प्रदर्शनियां में लग गए थे। इसके बाद आपको बता दें महाराणा प्रताप वाला सिक्का सबसे अधिक दिल्ली कॉइन बाजार में एक लाख रुपए कीमत में बिका था। इससे ज़्यादा कीमत वाला कोई सिक्का यहाँ पर मौजूद में मौजूदगी में नहीं था। और इस सिक्के को खरीदने वाले बहुत ही अच्छे भाई राजस्थान के जो वीरेंद्र चौधरी है, उन्होंने ये सिक्के को खरीदने का बहुत अच्छा प्लान बनाया और एक लाख रुपए कीमत का यह सिक्का आज उन्होंने खरीदा है। तो ऐसे में बता दें कि साथ में एक बीस रुपए का नोट भी था, जिसमें बहुत यूनिक नंबर वाले उसके लकी नाम से वो एक नोट भी उनके साथ में मिला था। तो ऐसे में बता दें कि हज़ार, पाँच सौ, सौ और पचास, बीस, दस या पाँच रुपए का नोट है और एक से लेकर के आपके पास में दस रुपए के सिक्कों की बात करें को तो आप इसमें कुछ सिक्स डिजिटल सीरियल नंबर, तो जिसकी कीमत आपको सात सौ छियासी मिल जाता, पाँच लाख रुपए कीमत मिल जाती है, कमा सकते हैं आसानी से। इसमें यदि ये यूनिक नंबर आप इस नोट में किसी में पाया जाता है तो आप इसको सऊदी अरब के बाहर सबसे अधिक इन नोटों की कीमत आपको दिलाते हैं। जैसे कि बात करते हैं भारतीय मुद्रा व करेंसी अहमदाबाद की, तो भारतीय बाजार में साथियों को अहमदाबाद बाजार में आपको बता दें कि यहाँ पर नोट सिक्कों दो हज़ार तेईस से जो कॉइन एग्जीबिशन शुरू हुआ है उसके बाद से अब तक यहाँ पर लाखों लोगों ने अपना भाग लिया है और नोट सिक्के बेचे हैं, जिसमें यहाँ पर कई आपको पाँच सात से अधिक बायर यहाँ पर आ जाते हैं। कभी-कभी भारत के छोटे बड़े एग्जीबिशनों के कई बायरों का यहाँ पर जमावड़ा रहता है। जैसे कि कॉइन एग्जीबिशन में इसमें पाँच रुपए के सिक्के ट्रैक्टर वाले नोट हो गए, जिस साथ में आपको बता दें कि आपको माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड वाला यदि पाँच रुपए का कॉइन से यह स्टार मार्क वाला है तो इसकी कीमत आपको पाँच लाख से अधिक कीमत मिलती है। जैसे कि दो रुपए के सिक्के होंगे, इनकी नीलामी होती है यहाँ पर। इनके साथ साथ पाँच रुपये दो हज़ार के नोट होते हैं, दो हज़ार में जारी किया गया नोट है तो इसकी सिक्का है तो इसकी जाएगी नीलामी।
पाँच रुपए का ऐसा कोई सिक्का है तो इसकी फिलहाल में कोई डिमांड न होने के बावजूद इस सिक्कों की, और ये पाँच रुपए का सिक्का आप देख रहे हैं, इस सिक्के की कीमत बहुत अच्छी है। ये दो हज़ार चौदह और दो हज़ार चौसठ के बीच की ये एक जीवन काल के ऊपर बनाए गए सिक्का है। इसके साथ साथ पच्चीस पैसे के कुछ कॉइन्स हो गए, जैसे कि गहने वाली कॉइन्स हो की इसकी बहुत अच्छी कीमत पच्चीस पैसे की रहेगी। साथ में एक पैसे दो हज़ार बहत्तर में जारी किया, उन्नीस सौ बहत्तर में जारी किया गया डॉट में मार वाला सिक्का है और उन्नीस सौ सत्तासी में जारी किया गया, इसमें कोई मार्क नहीं है, लेकिन फिर भी यह सिक्का आपका हल्की फुल्की कीमत में आपको यह सेल करने का मौका दिया जाएगा। साथ में एक रुपए की बात करते हैं, साथ में आपको उन्नीस सौ चौवालीस से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच जवाहरलाल नेहरू कॉइन्स की बात, राजीव गांधी कॉइन्स की बात करते हैं, इंदिरा गांधी कॉइन्स की बात करते हैं तो उन्नीस सौ सत्रह उन्नीस सौ चौरासी के बीच, और तीन पैसे के कॉइन्स उन्नीस सौ सत्तर में जारी किए गए, यह बहुत अच्छी कीमत का सिक्का है। साथ में आपको उन्नीस सौ चौसठ के सिक्कों की बात करेंगे, साथ में जवाहरलाल नेहरू कॉइन्स की बात करेंगे तो ये कॉइन्स बहुत अच्छी कीमत में सेल हो रहा है आज भी, इसकी काफ़ी अच्छी पोजीशन है। और श्री राम वाला यदि कॉइन्स है तो इसकी कीमत आपको पाँच से सात लाख रुपए कीमत मिलती है। एशिया खेल वाले इस दिल्ली कॉइन एग्जीबिशन की बात।